हे फ्रेंट्स वेल्कम टो एक्जाम पार्णा चानल मेरा नाम प्रवेंट सिंग राजपुरहित है और आज अपन पढ़ने वाले लेजेंडरेस थेरम तो इसका फॉर्मेट क्या है पहले जब से पिल अपन वह देखेंगे उसके बाद एक कोश्चन सौल करेंगे ताकि आगा आपका कॉंसे पूरा क्लियर हो जाए तो इसका फॉर्मेट क्या है एक्स प्लस भी होल इस टू एन डिन वाई अपॉन दी एक इस रहेगा इस प्लस भी होल इस टू रहेगा का फॉर्म रहेगा तो आपको ऐसे थिएरु रहे तो लेजंडरेस अगर इस बदल्ध लेकसित इस to N एक तो कॉछी थेरम बस सिंपल सा यह ींगर से जबाट में क्या है जबलेसे कोश्रा हॉल इस टू एन और कोश्रा में तो इसके replacement में क्या जाएगा only x x is to n तो वो हमारा हो जाएगा kochi theorem तो legendary में क्या करना आपको put क्या करेंगे ax plus b equals to e raise to z and z equals to log ax plus b यानि आपको put करना पड़ेगा जो भी आपका question रहेगा उसमें तो आपका first step क्या है find yc that is complementary function second is what find yp yp क्या आपका particular integral and third क्या general solution यानि क्या total आपको जो भी पुरा y रहेगा कैसे निकालेंगे yc plus yp ठीक है अब यापे कुछ note है वो देखते है अपन जब भी आपको ax plus b whole raise to 3 आपको यहापे given रहेगा यानि क्या जब भी आपका power cube रहेगा तो कैसे रिखेंगे उसको d into d minus 1 d minus 2 into y अगर उसका square है तो कैसे रिखेंगे d into d minus 1 into y अगर single raise to 1 है only तो क्या आएगा d into y ठीक है तो यह है इसका legendary का पूरा एक format कि आपको आपका format यह होना चाहिए then आपको e raise to z आपको यह put करना है z equals to e put करना है then आपको y c find करना है y b find करना है और y आपको add करके find करते है that's it ठीक है अब क्या करता हम एक question solve करते है ताकि आपको clear out हो जाए कि किस आपको question में solve करेंगे तो question कैसे आपको given रहेगा 1 plus whole square d square y upon dx square plus 1 plus x d y by dx plus y equals to 2 sin log of 1 plus x तो यह तो होगे आपका function f of x अगर आप यह देखोगे 1 plus x यह आपका reverse ax plus b बोलो या फिक b plus ax बोलो बात एक ही होती है तो मैं क्या करूँगा आप में इसको मैं पहले change करूँगा capital D के form में इसको भी change करूँगा capital D के format में कैसे करेंगे अगर square है तो क्या आएगा D into D minus 1 into y यह आगया अगर हाँ raise to 1 है तो क्या आएगा सिफ single D into y तो given equation becomes क्या हो जाएगा D into D minus 1 y यह आगया यहाँ पे plus यह आगया plus इसके बादर में आजाएगा आपका dy यह आगया हो dy plus y equal to 2 sin z अब z कैसे है आपका आपने सबसे पहले कहते है let 1 plus x equals to kya e raise to z and z equals to log 1 plus x तो यहाँ पर आगर आप दिखोगे log of 1 plus x तो इसको किस से replace करेंगे z से तो यह आगया मेरा 2 sin z ठीक है अब यहाँ पे minus dy इसको मैंने bracket open के दो क्या d square y minus dy plus dy plus y equals to 2 sin z minus dy plus dy cancel तो क्या बचा d square plus 1 bracket into मैंने y common निकाला equals to 2 sin z यह मिल गया मुझे एक पुरी equation अब मेरा first step क्या था to find y c y c कैसे find करेंगे auxiliary equation को equal to 0 करके तो आपका auxiliary equation कहां से मिलेगा y का coefficient क्या है d square plus 1 तो यह आगए d square plus 1 equal to 0 तो d के value क्या आई plus minus 1 i तो आपका इमेज देरी formula का answer क्या आजाएगा y c equals to c1 cos z plus c2 sin z आपका alpha कितना है 0 इसलिए e raise to 0 कितना होगा 0 e raise to 0 कितना होगा 1 तो यहाँ पे लिखा नहीं मैंने आपका जो bracket part है c1 cos beta कितना आपका 1 z plus c2 sin beta कितना 1 z यहाँ क्या answer अब मैं क्या करूँगा अब मेरा यह function किसमें z में इसको मैं change करूँगा किसमे और इसलिए term यानि कौन सा x वाला term क्योंकि हमने start की से क्या था x term से start क्या था तो मेरा क्या हो जाएगा y c equals to c1 cos z के बदे क्या लिखूँगा log 1 plus x and c2 plus c2 sin z z के बदे क्या आजएगा log 1 plus x तो यह मुझे मुल्ग है क्या y c अब second step क्याता है मेरा to find y p y p किसे निकालेंगे यह formula आपका 1 upon 5d f of z क्योंकि आपका function किसमें चल रहा है z की term में तो y p का शुच्चू 5d कितना आगया 1 upon d square plus 1 into 2 sin z आगया अब मैं क्या करूँगा इसमें formula यूज करूँगा कौन सा method यहाँ पर यूज करेंगे using shortcut method case number 2 तो case number 2 कि में आपके क्या पूट करना है d square equals to minus of a तो a कितना है यहाँ पर 1 यहाँ कि माइनस of 1 square ठीक है a square पूट करते है उसके आपके minus multiply करते हैं 1 का square होगा वाइन और यहाँ पर minus multiply करते हैं d square equals to minus 1 अब जब मैं d square equals to minus 1 मैं इसमें put करूँगा तो यहाँ पर देखोगे तो minus 1 plus 1 कितना होगा 0 जब भी case fail होता है यानि जब भी आपका denominator 0 आता है हम क्या करते हैं जो भी आपका function है अगर x है तो x से multiply then denominator का derivative अब मेरा यहाँ पर function क्या है z तो यह मैंने z से multiply किया then into मुझे यहाँ पर क्या मिल गया 1 upon d square कितना होगा 2 d और 1 होगया 0 तो 1 upon 2 d बचा यहाँ पर 2 sin z यहाँ पर function as it is आगया अब 2 to cancel होगया अब यहाँ पर क्या बचा z into 1 upon d sin z अब single d का मतलब क्या होता है derivative जब उसको मैं reverse कर दूँगा याँ क्या 1 upon d करूँगा तो that is integration तो integration of sin z याँ 1 upon d का मतलब क्या होता है integration sin z तो integration of sin z क्या होता है minus cos z तो यहाँ आगया minus z as it is sin z होगया मेरा cos z तो yp किता है मिलके मुझे minus z cos z अब मेरा यह z function है again मैं किसमें change करूँगा इसको original function यानि कौन सा x वाला term तो yp equals to minus अब मैंने z के लिट किया था minus log of 1 plus x तो यहाँ गया as it is cos यहाँ गया cos z की विल जो आगई log 1 plus x तो मेरा third step क्या था general solution यानि आपका y total y कैसे निकलेगा yc plus yp तो yc के value क्या जो इसमें उठा के put कर दो कौन से value जो आपका x वाले term है वो और yp के value आपके put कर दो तो यह था आपका क्या legendary theorem and thank you so much वीडियो देखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो like करो, comment करो और subscribe करो और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो subscribe कर दीजे क्योंकि आगे बहुत सारे वीडियो से जो M3 के available होने वाले है अगर आपको notes चाहिए है तो description में इसके link डाल दूँगा वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो it's a free of course अगर आपको दूसरी वीडियो से एक ने shortcut method हो गया general method हो गया और बाकी जो भी variational parameter है उसके वीडियो अविलेबल ने चैनल पर जाके check out करो और देखो और exam दो thank you so much have a nice day